हम पढ़ रहे थे फोरियर ट्रांसफॉर्म की प्रॉपर्टीज, ठीक है। तो ये है फोर्थ प्रॉपर्टी, मॉड्यूलेशन थ्योरम। तो देखो इसका स्टेटमेंट क्या है, if small f of p is the complex Fourier transform of capital F of x, ठीक है। अगर किसी भी फंक्शन का फोरियर ट्रांसफॉर्म क्या है, स्मॉल एफ ऑफ पी है, then Fourier transform of capital F of x and cos a x. देखो एफ एक्स के साथ क्या है, कॉस ए एक्स का मल्टीप्लाई हो रखा है, ठीक है। तो उसका कॉम्प्लेक्स फोरियर ट्रांसफॉर्म कैसे फाइंड होगा, देखो one upon two small f of p plus a plus small f p minus a, ठीक है। मीन्स सपोज सपोज करो कि एफ एक्स हमारे पास ए की पावर एक्स ही है, ठीक है, और इसका Fourier transform one plus P है, सब लेट किया हमने कि ये है, ठीक है। और हमें पूछा गया है, ये हमारे पास गिवन है और हमें पूछा गया है कि ई की power x cos a x का फोरियर ट्रांसफॉर्म फाइंड करो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट यहाँ मॉड्यूलेशन थ्योरम का यूज करेंगे। देखो फंक्शन ऑफ एफ एक्स का क्या कॉम्प्लेक्स फोरियर ट्रांसफॉर्म हमें गिवन है, ठीक है। तो देखो हमें क्या करना है, इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म देखो वन अपॉन टू, ठीक है। देखो small f p plus a जो हमारे पास फोरियर ट्रांसफॉर्म आया है एफ एक्स का, उसमें क्या कर देना, जहाँ पे पी है वहां पे प्लस ए कर देना, तो जहाँ पे पी है वहां पे प्लस ए कर देना है। तो one plus p, a means क्या है, कॉस, देखो कॉस ए एक्स है तो यहाँ पे कॉस ए एक्स है, तो यहाँ पे मतलब ए ही है, तो पी प्लस ए पहला ब्रैकेट बंद प्लस, ठीक है, एफ पी माइनस ए, तो फिर से one plus p minus a, और ये हो गया हमारा फोरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ किसका, ए की power x cos a x का डायरेक्ट, ठीक है। ये हमने लेट किया है, सिर्फ लेट किया कि सपोज ये कोई फंक्शन है और उसका फोरियर ट्रांसफॉर्म ये है, ठीक है। तो हम कैसे इसे आगे फाइंड कर सकते हैं, अब देखो ये वाली थ्योरम प्रूफ करते हैं। देखो हमारे पास क्या है, Fourier transform of function of f x and cos a x, ठीक है। ये हो गया लेफ्ट हैंड साइड हम सॉल्व कर रहे हैं, इक्वल टू हमें क्या है पता है फोरियर ट्रांसफॉर्म एफ एक्स का फॉर्मूला, ठीक है, क्या होता है, minus infinite to plus infinite f of x होता है, ठीक है, एफ ऑफ एक्स। बट यहाँ पे एफ ऑफ एक्स के साथ क्या है, कॉस ए एक्स है, ठीक है। तो देखो हमने लगा दिया कॉस ए एक्स और साथ में क्या होता है, ए की power iota p x and d x, ठीक है। अब देखो ये आ गया, अब देखो इस आगे सॉल्व करते हैं, minus infinite to plus infinite a की पावर आयोटा पी एक्स और एफ एक्स हमने लिख लिया। अब यहाँ पे लिखा कॉस ए एक्स का, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हम कॉस ए एक्स का फॉर्मूला यूज करेंगे, तो ये होता है कॉस ए एक्स का कितना हो गया, कॉस ए एक्स, सिंपली देखो आप कॉस एक्स का, कॉस एक्स का क्या कितना होता है, ए की पावर आयोटा एक्स होता है, पर यहाँ पे ए एक्स है तो यहाँ पे ए एक्स हो जाएगा, प्लस ए की power minus iota a x upon two.
ठीक है? एंड डी एक्स ठीक है? ये होता है कॉस एक्स का फॉर्मूला ठीक है? अब देखो अगर साइन का होता तो साइन का क्या हो जाता है यहाँ पे? प्लस की जगह माइनस आ जाता और अपॉन में टू आयोटा आता, ठीक है? अब देखो इनको सेपरेट करो। देखो हमने क्या कर दिया इनको? हमने इनको सेपरेट कर दिया है, ठीक है? अब देखो यहाँ पे ई की पावर ई की पावर इनको क्या कर दो? ऐड कर दो। यहाँ पे भी ई की पावर है ई की पावर है तो इसको ऐड करके देखो। हमने क्या कर दिया? देखो ई की पावर्स को ऐड कर दिया है, ठीक है? अब देखो हमारे पास क्या होता है, यहाँ पे देखो Fourier transform of f x equal to क्या होता है? Small f of p equal to integration minus infinite to plus infinite capital F of x e की power iota p x d x होता है ना? देखो, यहाँ पे आयोटा पी एक्स है। आयोटा और एक्स को छोड़ के पी तो यहाँ पे स्मॉल एफ़ ऑफ़ पी आया है, ठीक है? देखो यहाँ पे भी क्या है? P plus a p minus a देखो ये दो फ़ंक्शन है, इसको हम कैसे लिखते हैं? देखो यहाँ पे, इसको हम लिखेंगे, देखो वन बाई टू तो बाहर से ही है, ठीक है? Small f of p p के साथ क्या है? प्लस ए है तो पी प्लस ए हो जाएगा and plus p small f of p p के साथ क्या है? माइनस ए तो ये माइनस ए हो जाएगा और ये आ गया हमारा राइट हैंड साइड जो हमें प्रूफ करना था, ठीक है?